abhishek malhaan और एलविश यादव इस वक्त काफी ज्यादा लाइमलाइट में बने हुए नजर आ रहे हैं। वेल हाल फिलहाल में ही एलविश यादव और अभिषेक दोनों अमेजॉन मिनी टीवी के शो Playground में मेंटोर के तौर पर नजर आए थे, जहां पर एलविश यादव तो स्टार्टिंग से ही मेंटोर बनकर एंट्री लेते हुए नजर आए थे, लेकिन इस शो में दो हफ्ते पहले शो के खत्म होने से अभिषेक ने मेंटोर के तौर पर वाइल्ड कार्ड एंट्री ली अपनी टीम के साथ। यहाँ पर फिनाले में काफी ज्यादा जंग भी देखने को मिली थी इन टीम्स के बीच में, लेकिन यहाँ पर अभिषेक जो है ना वो ग्रैंड फिनाले का हिस्सा बने और ना ही अपनी टीम के लिए उन्होंने वोटिंग अपील ज्यादा की, जिसको लेकर यहाँ पर एलविश यादव के फैंस यानी कि एलविश आर्मी और पांडा गैंग के बीच में एक वॉर भी देखने को मिल रही है। जी हाँ, यहाँ पर पांडा गैंग का कहना है कि एलविश यादव वोटिंग अपील इसलिए कर रहे थे क्योंकि वो शो में पहले दिन से बने हुए हैं। अगर अभिषेक पहले दिन से शो में होते तो वो वोटिंग अपील कर सकते थे। जब शो के एंड में वो वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट के तौर पर आए, ऐसे में उनका गेम पहले से ही वीक हो गया था। इसी बात को लेकर यहाँ पर एलविश आर्मी और अभिषेक की फैन बेस यानी कि पांडा गैंग के बीच में काफी ज्यादा वॉर सोशल मीडिया पर देखने को मिल रही है। यहाँ पर एलविश के फैंस का कहना है कि एलविश भी बिग बॉस ओटीटी 2 में वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट के तौर पर आए थे और उन्होंने हिस्ट्री क्रिएट की। इसका मतलब है कि एक शो में वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट के तौर पर आकर भी शो जीता जा सकता है अगर आपके बहुत फैंस हो और आप पॉपुलर हो। लेकिन अभिषेक जो है वो पॉपुलर नहीं है और उनकी फैन फॉलोइंग ज्यादा अच्छी नहीं है। इस तरीके की बातें भी एलविश आर्मी करती हुई नजर आ रही है। वहीं आपको बता दें, जब Playground Season 3 का ग्रैंड फिनाले हो रहा था तब भी अभिषेक अपनी फैमिली के साथ आउट ऑफ इंडिया वेकेशंस को एंजॉय करते हुए नजर आए और वो इस ग्रैंड फिनाले का पार्ट नहीं बने थे। वेल, आपका एलविश यादव की एलविश आर्मी और पांडा गैंग के बीच में चल रही इस वॉर पर क्या कुछ है कहना, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।